नमस्कार हिंदी साहित्यवारता में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ NTA UGC NET विशे हिंदी की त्यारियों के अंतरगत आज हम पड़ेंगे तमस जो भीशम साहनी द्वारा रचित उपन्यास है अगर अभी तक आपने हमारी पीछे वाली वीडियो नहीं देखी है जिसमें हम अपने 4-5 उपन्यासों को कर चुके हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो को भी चेक कर सकते हैं तो चलिए आज हम पड़ेंगे तमस के बारे में जो भीशम साहनी का उपन्यास है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं भीशम साहनी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं भीशम साहनी का जनम 1915 इस्वी में हुआ और इनकी मृत्यू 2003 में हुई और प्रगतिवादी उपन्यासकारों में इनका नाम प्रमुक्था से लिए जाता है हम सब जानते हैं कि जो मुन्शी प्रेमचेंद हैं जिनोंने यथार्थ के उपर बाद में लिखना शुरू कर दिया था उनहीं की परमपरा में आगे यश्पाल हुए और यश्पाल के पश्चात जो अगले सहित्यकार माने जाते हैं या उपन्यासकार माने जाते हैं प्रगतिवादी और वे हैं भीशमसाहनी तो भीशम साहनी इन पर जो माक्सवाद का प्रभाव देखने को मिलता है इनके व्यक्तित्तों में आगे देखिए कि मानुविय मूलियों के लिए हिमायती रहे और उन्होंने विचारधारा को अपने उपर कभी हावी नहीं होने दिया देखिए एक साहित्यकार के लिए बहुत जरूरी होता है कि वो अपनी जो विचारधारा है उसको अपने उपर हावी नहीं होने दिया वामपंती विचारधारा के साथ जूड़े होने के साथ साथ वे मानुविय मूलियों को कभी आँकों से ओजल नहीं करते थे देखिए ये वामपंती विचारधारा के साथ जूड़े थे ही थे लेकिन इन्होंने क्या किया जो मानुविय मूले हैं उनको उन्होंने अपनी आँकों से कभी भी ओजल नहीं होने दिया हिंदी फिल्मों के जाने माने हविनेता बलराज साहनी के ये चोटे भाई थे तो बलराज साहनी के ये चोटे भाई थे तो उसी से ये प्रभावित हुए और इन्होंने क्या कर दिया तमस उपन्यास की रचना रच डाली फिर आता है कि जो 1975 में तमस के लिए साहित्य अकादमी पुरुसकार से भी इनको नवाजा गया तो दिए ये तमस 1973 में नोंने लिखा लेकिन 1975 में जाके इनको क्या मिला इस पर साहित्य अकादमी पुरुसकार भी मिला इसके अलावा इन्हें और भी बहुत सारे पुरुसकार मिले हैं 1973 से लेकर के 1986 तक देखें ये प्रगतिशील जो लेकक संग था उसके रष्ट्य महा सचीव रहे ये तो ये भी इनके एक मौतापोन अप्लब्दी है कि ये प्रगतिशील लेकक संग के क्या है रष्ट्य महा सचीव रहे हैं तो ये विशमसाहनी के बारे में थोड़ी सी जानकारी थी इनके बारे में और देख लेते हम की ये उपन्यास के अलावा कहानी और नाटक भी लिखते हैं तो देखे इनके जो प्रमुक नाटक हैं हानुश, कबीरा खड़ा वजार में, माधवी, मुआबजे, रंगते बसंती चोला और आलमगीर तो ये इनके क्या हैं प्रमुक नाटक हैं इसके साथ ही साथ इन्होंने कहानी संग्रह भी लिखे हैं जिसमें भाग्यरेखा, पहला प आगया है और दूसरा चीफ की दावत, तो दो कहानियां आमारे नेट के पार्ट एक्राम में भी शामिल हैं तो हम देख सकते हैं कि कितने महत्तोपूर्ण हैं एंटी यूजीसी नेट के विद्याथियों के लिए और साथ ही साथ हिंदी साहित्या के अंतरगत इनका एक जो पेशे से अंग्रेजी का अध्यापक था और जिसकी भाषा पंजाबी थी वह हिंदी साहित्या में एक प्रतिमान स्थापित कर रहा था तो दीकिए डॉक्टर नामबर सिंग इनके बारे में क्या कह रहे हैं वो कहते हैं कि इन्हें देखकर एक तरीके से हैरानी होती है क जो रावल पिंडी से आया हुआ अध्यापक था और भाषा जिसकी पंजाबी थी वह हिंदी साहित्या इस तरीके से लिख रहा था और नए नए प्रतिमान किर्तिमान स्थापित कर रहा था अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी ठीक है तो ये डॉक्टर नामबर सिं तो देखिए इसको याद करने की ट्रिक यहां पर मैंने लिखती है अगर आपको ये उपयोगी लग रही है तो आप इसको अपना सकते हैं देखिए जख तौम कुनी तीन शब्द याद रखने है जख तौम कुनी तो देखिए नीचे एक एक जो पहला वर्ण है ठीक है उस इसे ही हमने इसको बिल्कुल जो करम अनुसार रखा हुआ है तो आपको अगर याद करने में दिकत है या अगर आप इस ट्रिक के जरीए याद रख सकते हैं तो आप इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हैं क्यूंकि UGC NET के एक्जाम में बहुत बार इनके उपन्यासो को करम वाइज पूछा गया है तो हो सकता है इस पार भी पूछ लिया जाए या फिर आगे आने वाली प्रिक्षाओं में कहीं भी प्रिक्षा में पूछा जाए तो हमें ये इस तरीके से याद रखने होंगे कि सबसे पहले जरोखे आता है तो इसमें इनोंने आरे समाजी और मध्यवर्य परिवार का क्या किया है अंकन किया है जबकि कडियां जो है इसमें दामपत्य जीवन की कटुता और स्त्री की असहाय स्थिति का अंकन किया है ठीक है तमस में इनोंने भारत विभाजन की बात क महानगर यह है महानगर है उसकी जुग्गी जोंप्रियों वाली जो गंदी बस्तियों है उनका इनों ने क्या किया है वसंती उपन्यास में अंकन किया है आग आता है कि कुंतो तो कुंतो में इनों नारी जीवन के चिरंतन पराधिंता जन्यपीडा का अंकन किया है तो ये कु उपन्यास 1973 में इन्होंने लिखा था और सहीत्य अकादमी से ये सम्मारित है सहीत्य अकादमी पुर्षकार इसको मिला है 1975 में फिर 1947 में भारत विभाजन की भयानक सामपरदाइक विभीजिका का महाकाव्यात्मक अंकन है तो देखिए महाकाव्यात्मक अंकन पीछे वाला जो हमने अपना उपन्यास पड़ा था जूटा सच तो उसको भी महाकाव्यात्मक अंकन की संग्याद दी गई है और इसी तरीके से जो तमस उपन्यास है उसको भी क्या बोला है ये जो बयानक सामपरदाइक विभीशिका थी उसका क्या है ये महाकाव्या है एक तरीके से ठीक ह बीशम सहनी जी आग्याता है कि भीशम साहनी की प्रशिधी का अधार भी यही उपन्यास रहा है तो तमस उपन्यास से ही इनको क्या मिली है प्रसिद्धी मिली और इसी के चलते इनको इसमें सहित्यकाद में पुरुसकार भी मिला है ठीक है भीशम सहनी की जो प्रसिद्धी का अधार रहा और उसके अलावा हिंदी के अलावा जो इस उपन्यास का देखिए अंग्रेजी, ग इनका उपन्यास है तो इस पर 87 में गोविन निहलानी जी ने क्या कर दिया था धरवाइक बनाया और फिलम भी इस पर बनी है तो ये था तमस उपन्यास की बारे में थोड़ी सी भूमी का थोड़ी सी इसकी एक तरिके से इंटरड़क्शन अब हम देख लेते हैं जो तमस उप बली मच जाती है वे भड़क उड़ते हैं और गाय को दोड़ा दोड़ा कर मानना शुरू कर देते हैं जिससे दोनों समधायों में तनाव की स्थिती उत्पन हो जाती है और जगा जगा दंगे शुरू हो जाते हैं सिख भी दंगों का शिकार हो जाते हैं जिससे लाखों ज जाने चले जाती हैं और भी नुकसान होता है प्रशासन जब तक स्थिति सुधाने की कोशिश करता है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है तमस फैल चुका होता है तो देखिए संक्षिप्त जैसी इसकी मैंने एक सम्री जैसी बनाने की कोशिश की है कि इस उपन्यास में क्य कहां से यह शुरू होता है एक व्यक्ति जो नत्थू इस उपन्यास का नायक भी है वो क्या करता है कि जो सुर होता है जो मुराद अली होता है वो अंग्रेजों का चाड़ोकार होता है ठीक है वो नत्थू को क्या करता है कि एक सुर मारने को बोलता है कि उसको कहां पर फैंकत और वो भी सिर्फ पांच रुपए के लिए वो सुवर को मार देता है उसके बाद क्या होता है कि जो मुस्लिम समधाय था उसमें सभावी के कि खल बली तो मचेगी ही मचेगी ठीक है लेकिन क्यूंकि उनकी जो आस्थाएं है धार्मिक आस्थाएं है उनकी उसको कहीं न कहीं ठेस पहुँचेगी और जब उस तरीके से होता है तो वो क्या कर देते हैं गायों को दढ़ाना शुरू कर देता है गाये को माना शुरू कर देते हैं और इससे हिंदू बढ़क जाते हैं जब हिंदू बढ़क जाता है तो क्या होता है उस पे तनाव की स्थिती उत्पन हो जाती है स्थिती उत्पन तनाव की अगर हो गई तो फिर सुभाविक्ता की दंगे तो होना ही है और उन्हीं दंगों के बीच में 4-5 दिनों का जो भी पूरा का पूरा प्रकरण उस बीच हुआ कितना दुराचार फैला उसमें है ना अत्याचार कितने हुए उसमें जो निर्दोश लोग थे उनकी जाने गई है तो यही इस उपनियास का सार है थोड़ा सा कि इस घटना पर ये पूरा का पूरा प्रकरण होता है कि कुछ चंद लोग क्या अपने स्वार्थ परता के लिए क्या करते हैं कि जो दो समुदायों को आपस में लड़वाते हैं इसमें सिक संपरताय का पीच में जिगर आता है इसमें संपरताय के लोग भी इसमें शिकार होते हैं दंगों के और प्रषासन तब जागता है जब तक बहुत देर हो चुकी होती है, जब तक तमस चा चुका होता है, मतलब अंधेरा, तमस का मतलब होता है अंधेरा, अंधकार, तब तक अंधकार फैल चुका होता है, जो सामपरदाइक ता रूपी जो अंधकार है, जो मानुता को खतम कर देता है, तैसनेस कर देता है, तो ये इ एले खंड में सामपर्दा एक तनाव की कहानी तो देखे इसमें खंड है भाग नहीं है खंड का मतलब है कि एक ही पुस्तक में दो खंड है इसमें हलांकि जो पीछे वाला उपन्यास हमने पड़ा था जो जूटा सच था उसमें दो भाग थे जो पहला था वतन और देश दू की विभाजन और उसके बाद होने वाले लोम हर्शक दंगों और उस समय की राजनिती का जैसा चित्रन तमस में मिलता है वैसा किसी कृति में नहीं मिलता अंग्रेजी सरकार का चमचा मुराद अली नत्थु चमार को पांच रुपए देकर सूर मरवाता है और उसे लूट आगजनी खुले आम होने लगती है सामपरदाइक्ता की आग गाओं में फैल जाती है तमस की पिष्ट भूमी में देश के विभाजन की वे गटनाए हैं जिनमें लाखों बेगुनाह लोग मारे गए या फिर बेगर हो गए औरतों ने आत्मरक्षा के लिए कुए मे कूद कर जाने दी इस प्रकार हिंदूओं मुसलमानों और सिखों के बीच नफरत और द्विश की भावना फैला कर राजनितिक दलों ने अपना उल्लू सीधा करने की कोशिश की अजादी से पूरू सामपरदाइक्ता की बैसाखियां लगा कर जो पाशविक्ता इस देश म इस उपन्यास में किया है। पन्यास की जो प्रासंगिकता है वो आज भी उतनी ही है। तीन-चार भाशाओं के शब्द इसमें आते हैं देखिये। इसलिए क्या कहा गया है कि हिंदी, उर्दू, पंजाबी और अंग्रेजी भाशा युक्ती ये उपन्यास है। हिंदी, मतलब हिंदूओं से है, उर्दू का मतलब देखिये इस तरीके से भी कि मुस्लमानों का जिकर है तो वो उर्दू का इसमें प्रियोग करते थे। पंजाबी लाहोर के आसपास या जो पंजाब के आसपास का एरिया था वहां की बात हो रही है और अंग्रेजी जो अंग्रेजी शासन का रही थे हैं तो इस तरीके से इस उपन्यास की ये समीक्षा यहीं पर संपन होती है। आगे आप हम देख लेते हैं कि इसके जो पात्र हैं देखे बहुत सारे इसमें पात्र हैं या यहों कहें कि पात्रों की इसमें एक तरीके से भरमार है। और हयात बक्ष जो मुस्लिम लीग का कारे करता है सांपरदाइक है। ठीक है लीजा है बंतो है जो लीजा है वो रिचर्ड की पत्नी है बंतो जो है वो हर्मन की पत्नी है ठीक है जो नत्थू की पत्नी है फिर उसके बाद अकना है जस्बीर कौर है। अन्य जो पात्र हैं देखिए देवदत, शहनवाज, रगुनाथ, जरनेल, महताब, बक्षी, शंकरलाल, किशन सिंग, करीम, अजीज, वानप्रस्ती, हरबर्ट, इकबाल सिंग, खुदा बक्ष, इत्यादी तो इसके अलावा और भी अन्य पात्र हैं जो प्रमुक पात्र थे कौन से घोन या विशिष्टाएं हैं, तो उन चीजों के बारे भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए, तो यह दा दोस्तों तमस उपन्यास, उसके बारे में थोड़ी सी समिक्षा, या उसके प्रमुक जो पात्र हैं, कब लिखा गया, और भिशम साहनी की जो प्रमु उपन्यास कौन कौन से थे, आज हमने आपके बीच में डिसकस किये, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज अपने दोस्तों के बीच में इसे शेर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, तो फिर मिलेंगे नई उर्जा और ना इस पूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, जैहिन, जैभाराइब